Hello students, O2 IAS Academy में आपका स्वागत है। मेरा नाम है ज्योति कौशल और हम कवर कर रहे हैं डिफेंस के जुलाई से लेके नवंबर तक के Current affairs. इसका लेक्चर वन ऑलरेडी हो चुका है, आज इसका लेक्चर टू हम कवर करने वाले हैं और अप्रॉक्सीमेटली तीन लेक्चर्स में हम डिफेंस की सारी न्यूज़ जो पिछले जुलाई से लेके नवंबर तक की है वो टोटल कवर कर लेंगे। ये जो लेक्चर्स आ रहे हैं ये एचपी की एनटी की जो Sarathi Series चल रही है उसकी कंटिन्यूटी में ये सारे लेक्चर्स आपको प्रोवाइड किए जा रहे हैं। इन लेक्चर्स की पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो वो ऐप पर अवेलेबल है, वो फ्रीली अवेलेबल है। कई बच्चों ने पूछा है कि क्या ये इसके कोई चार्जेस वगैरह हैं, तो ये जो पीडीएफ्स हैं आपको फ्रीली अवेलेबल हैं ऐप पर। आप ऐप पर जाकर एनटी का जो सारथी कोर्स है उसको उसके अंदर जाकर ये पीडीएफ्स ले सकते हैं। तो शुरू करते हैं हम अपनी आज की क्लास। जो आपकी पहली न्यूज़ है that is DRDO ने अभी एक अग्नि फाइव की टेस्ट फायरिंग की है। ठीक है, अग्नि फाइव क्या है, कहाँ से टेस्ट फायर हुआ है, ये सब चीज़ें हम देखते हैं इसमें। तो डीआरडीओ आपको पता ही है, डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन है हमारी, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंदर आती है। उन्होंने अभी अग्नि फाइव की टेस्ट फायरिंग की है। जो अग्नि फाइव है आपकी surface to surface ballistic missile है। देखो, सरफेस टू सरफेस का मतलब ये होता है कि ये सरफेस से ही लॉन्च हो रही है और ये टारगेट भी जाकर सरफेस पे ही किसी चीज को टारगेट कर रही है। सरफेस से लॉन्च हुई, सरफेस पे ही टारगेट करी। ऐसे ही आपकी अलग-अलग मिसाइल्स होती हैं, जैसे सरफेस टू एयर, मतलब सरफेस से लॉन्च हो रही है और एयर में किसी टारगेट को जाकर खत्म कर रही है। ठीक है, तो अग्नि फाइव आपकी surface to surface ballistic missile है। बैलिस्टिक मिसाइल का मतलब ये होता है कि अगर मैंने वो मिसाइल किसी एंगल पर छोड़ी, ठीक है, पहले तो उसके अंदर जो फ्यूल होगा उसकी वजह से वो प्रोपेल होएगी और बाद में वो ग्रेविटी की वजह से नीचे आकर गिरेगी। ठीक है, ऐसी मिसाइल्स को हम बैलिस्टिक मिसाइल्स कहते हैं। नेक्स्ट is ये जो मिसाइल है ये कौन सी आइलैंड से you can say test fire हुई है, तो वो चांदीपुर आइलैंड जो है आपका, जिसको हम एपीजे अब्दुल कलाम आइलैंड भी कहते हैं, जो कि ओडिशा में है, उस आइलैंड से इसको अभी टेस्ट फायर किया गया है। ये एक इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल है। इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल का मतलब होता है, आपको पता ही है कि अलग-अलग कॉन्टिनेंट्स है, जैसे एशिया हो गया है ना, यूरोप हो गया, then is Africa हो गया। तो इंटरकॉन्टिनेंट का मतलब होता है कि दो कॉन्टिनेंट्स के बीच में। इंट्रा कॉन्टिनेंट मतलब कॉन्टिनेंट के अंदर ही अगर वो मिसाइल को लॉन्च किया जाए या वहीं पे ही वो स्ट्राइक करे। इंटरकॉन्टिनेंटल का मतलब है कि एक कॉन्टिनेंट से उसको छोड़ा जा रहा है और दूसरे कॉन्टिनेंट पे जाके वो किसी चीज को टारगेट कर रही है। तो इसकी वजह से अब हम इस कैटेगरी में आ गए हैं कि हमारे पास भी अब इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल है। उससे पहले यूएस, रशिया, चाइना, फ्रांस और ब्रिटेन के पास ये कैपेबिलिटी थी, अब वो हमारे पास भी है।
जो आपकी अग्नि फाइव है, ये इसकी जो रेंज है कि वो कितनी दूरी तक जा सकती है, तो वो है 5000 किलोमीटर की दूरी तक ये जा सकती है। और इसके अंदर three stage solid fuelled engine है, मतलब इसके अंदर जो इंजन लगा हुआ है वो तीन स्टेजेस का है और उसके अंदर सॉलिड फ्यूल है। सॉलिड फ्यूल का मतलब होता है जो भी उसके अंदर फ्यूल भरा हुआ है वो सॉलिड वे में है, उसकी ऑक्सीडेशन होएगी और उसी की वजह से कंबशन होने की वजह से इसको एनर्जी मिलेगी और ये मिसाइल अपने टारगेट तक जा सकती है। अगर मैं आपको integrated guided missile development programme की बात बताऊं तो जो अग्नि फाइव है वो इसी के अंदर आता है। देखो हुआ क्या था, जो हमारे डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी है उन्होंने बोला कि हमारे जो इंडिया है उनके अंदर सेल्फ सफिशिएंसी होनी चाहिए मिसाइल टेक्नोलॉजी के मामले में। तो उन्होंने एक प्रोग्राम शुरू किया जिसका नाम है integrated guided missile development programme. ये जो प्रोग्राम है 1983 में इसको अप्रूवल मिला था इस प्रोग्राम को, और इस प्रोग्राम के अंदर टोटल पांच मिसाइल सिस्टम्स को डेवलप किया जा रहा है हमारे इंडिया में। तो वो पांच गाइड, जो पांच मिसाइल सिस्टम है वो कौन-कौन से हैं? पृथ्वी, अग्नि, त्रिशूल, आकाश और नाग। आप इसको P A T, T A N से भी याद रख सकते हो या फिर आप इसको P A T N A Patna से भी याद रख सकते हो। आपने ये याद रखना है, कई बार आपसे पूछ लिया जाता है कि बताओ integrated guided missile development programme के अंदर कौन-कौन सी मिसाइल्स आती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इसको लर्न कैसे करना है, देखो जो पहली दो मिसाइल्स हैं बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं। बैलिस्टिक मिसाइल्स मतलब किसी ना किसी एंगल पर लॉन्च किया जाएगा और बाद में वो ग्रेविटी के टुवर्ड्स मूव करेगी, है ना, ग्रेविटी के इन्फ्लुएंस की वजह से नीचे आएगी वो, ठीक है। तो ये जो बैलिस्टिक मिसाइल है, पहली तो है सरफेस टू सरफेस मिसाइल्स, जो पहली दो हैं पृथ्वी और Agni surface to surface ballistic missile हैं, मतलब कि सरफेस से ही लॉन्च करी जा रही है और सरफेस पे ही उसको टारगेट किया जा रहा है। पहली वाली शॉर्ट रेंज है, मतलब थोड़ी दूरी तक ही जा सकती है, दूसरे वाली इंटरमीडिएट रेंज है। नेक्स्ट जो दो मिसाइल्स हैं वो आपकी सरफेस टू एयर मिसाइल्स हैं, दैट मीन्स सरफेस से लॉन्च करी जा रही है और एयर में वो किसी चीज़ को टारगेट कर रही है। पहली वाली शॉर्ट रेंज है, दूसरी वाली मीडियम रेंज है। और जो लास्ट मिसाइल है आपकी वो एंटी टैंक मिसाइल है, मतलब कि जो भी आपके एनिमीज के टैंक्स हैं उनको जाकर ये डिस्ट्रॉय कर सकती है। इस चीज़ के बारे में आपने याद रखना है क्योंकि इसके बारे में क्वेश्चंस पूछा जाता है आपसे। ओके, नेक्स्ट न्यूज़ है हमारी सार्थक के बारे में। जो हमारा इंडियन कोस्ट गार्ड है उन्होंने एक शिप को अभी कमीशन किया है, तो वो गांधी नगर में पोरबंदर पर कमीशन की गई है। ये उनकी जो शिप है इंडियन कोस्ट गार्ड शिप है जिसका नाम है सार्थक, ठीक है। ऐसे ही इंडियन कोस्ट गार्ड वैसे है क्या, मैंने आपको कल भी बताया था, हमारी जो इंडियन कोस्ट लाइन है दैट इज 7516 की किलोमीटर्स की जो लाइन है उसको गार्ड करने के लिए इंडियन कोस्ट गार्ड को यहाँ पे सिक्योरिटी पर्पस के लिए छोड़ा जाता है, मतलब सिक्योरिटी के लिए इनको रखा जाता है। तो उनके पास कुछ ऐसे वेसल्स भी होनी चाहिए ताकि हमें सिक्योरिटी रहे, ताकि वो हमें सिक्योर रख सके, हमें सिक्योरिटी प्रोवाइड कर सके। तो ये कुछ वेसल्स हैं जो इनकी जैसे शिप्स वगैरह हो गई है ना, दूसरी बात, ये एक ऑफशोर पेट्रोल वेसल है। ऑफशोर पेट्रोल वेसल का मतलब होता है, ऑफशोर का मतलब होता है जो आपका शोर लाइन है उसकी, उसके पानी वाली टूवर्ड्स, उसको हम ऑफशोर बोलते हैं, और लैंड वाली टूवर्ड्स को हम ऑनशोर बोलते हैं, ठीक है। दैट मीन्स ये जो शिप है ये शोर के टूवर्ड्स पानी में रहने वाली है और पेट्रोलिंग वेसल है। पेट्रोलिंग वेसल आपको पता ही है कि जो भी एनिमी वॉरशिप्स के ऊपर देखरेख करती है एक तरह से, ठीक है। तो ये वाली जो इंडियन कोस्ट गार्ड शिप है ये हमारी मैरीटाइम सेफ्टी को एक तरह से बूस्ट करेगी। तो आपने याद रखना है कि सार्थक क्या है, इंडियन कोस्ट गार्ड की शिप है जो अभी रिसेंटली कमीशन की गई है, इंडक्ट की गई है। एक और इससे पहले जो शिप थी जैसे विग्रह, ऐसे उनकी बहुत सारी हैं जो न्यूज़ में रिसेंटली चल रही है, आपने वो याद रखनी है। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं, एक जैपिड एक्सरसाइज हुई थी 2021 की, तो उसके बारे में आपसे पूछा जाएगा कि जैपिड एक्सरसाइज है क्या। देखो जो रशिया है, रशिया के अंदर अलग अलग जो यू कैन से मिलिट्री है, जैसे एयरफोर्स हो गया, नेवी हो गया, देन इज आर्मी हो गया, इनकी एक जॉइंट एक्सरसाइज होती है, ठीक है, जिसका नाम है एक्सरसाइज जैपिड। अब रशिया इसमें बाकी की कंट्रीज को भी इन्वाइट करता है, ठीक है। उसमें पार्टिसिपेटिंग कंट्री कौन कौन सी है, ये सारी पार्टिसिपेटिंग कंट्री है और उनमें से इंडिया भी है। तो आपने इतना याद रखना है कि रशिया की जो जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है उसके अंदर इंडिया ने भी पार्टिसिपेट किया है। और उनकी ये एक्सरसाइज है क्या, theatre level exercise. Theatre level exercise का मतलब यही होता है कि इसमें नेवी भी है, एयरफोर्स भी है और आर्मी भी है, ये तीनों पार्टिसिपेट कर रहे हैं। ओके, बाकी इसका एम यही होगा कि जो भी ऑपरेशंस है टेररिज्म वगैरह के अगेंस्ट, इसके लिए ये एक्सरसाइज कंडक्ट की गई है। यहाँ पर कुछ मैंने ऑब्जर्वर कंट्रीज आपको बताई हैं जो कि आपको याद नहीं रखना है, बस आपने इंडिया का याद रखना है कि इंडिया इनके पार्टिसिपेटिंग कंट्रीज में आता है, इंडिया ने पार्टिसिपेट किया है रशिया की इस एक्सरसाइज में। और ये एक्सरसाइज हुई कहाँ है, ये निजनी में हुई है जो कि रशिया में ही है बेसिकली, ठीक है। रशिया में जो निजनी है वहां पर ये एक्सरसाइज कंडक्ट की गई थी। इंडिया और रशिया में और कौन-कौन सी मिलिट्री एक्सरसाइज होती है, तो वो होती है एक इंदिरा, जो कि इंदिरा की 2021 भी अभी हुई थी रिसेंटली। तो इंदिरा आपने याद रखनी है, इंडिया और रशिया के बीच में इंदिरा एक्सरसाइज होती है जिसमें हमारी आर्मी, नेवी, एयरफोर्स तीनों मिलकर पार्टिसिपेट करती हैं और रशिया की भी जॉइंट मिलिट्री पार्टिसिपेट करती है यहाँ पे। ओके, नेक्स्ट न्यूज़ है हमारी कि हमारा जो नेक्स्ट डिफेंस एक्सपो है, अभी 2022 का जो डिफेंस एक्सपो है वो कब होने वाला है। ये न्यूज़ बहुत पहले आई थी, 2021 में आई थी कि हमारा नेक्स्ट जो डिफेंस एक्सपो है वो 22, 22 के मार्च में होने वाला है और कहाँ पे होने वाला है, गांधीनगर गुजरात में होने वाला है। डिफेंस एक्सपो है क्या बेसिकली? डिफेंस एक्सपो एक ऐसा इवेंट है जो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस कंडक्ट करवाती है, ठीक है। इस इवेंट में होता क्या है, इस इवेंट में हमारी अलग-अलग जो भी हमारी नई-नई मिसाइल्स वगैरह हैं, जो भी हमने नए-नए वेसल्स बनाए हैं, ठीक है, वो सारे यहाँ पर डिस्प्ले किए जाते हैं और अलग-अलग जो फॉरेनर फॉरेन कंट्रीज है वो यहाँ पर आके हमारे वेसल्स को देखती हैं, अगर उन्हें अच्छा लगे तो वो उन चीज़ों को लेती भी हैं। तो इससे क्या होएगा, हम अपनी जो डिफेंस वाली चीज़ों की एक्सपोर्ट है उस चीज़ को बढ़ा सकते हैं। उससे हमारा फिस्कल डेफिसिट भी कम हो होगा एक तरह से, क्योंकि आपको पता ही है कि हमारी जो कंट्री है वो जितने भी डिफेंस वाली चीज़ें हैं, ठीक है, वो हम बाहर से ज़्यादा इंपोर्ट करते हैं। तो हम इंडिया को आत्मनिर्भर बनाने के लिए हमने ये एक इवेंट शुरू किया था जिसमें हम अपने अलग अलग मिसाइल्स और वेसल्स को यहाँ पर डिस्प्ले करते हैं ताकि जिस कंट्री को जो पसंद आए वो इसको ले सके और वो हमारी अल्टीमेटली इकोनॉमी को बेनिफिट करें। जो इलेवेंथ वाला डिफेंस एक्सपो था वो लखनऊ में हुआ था, उत्तर प्रदेश में। आपने ये नहीं याद रखना, बस ये याद रखना है 2022 वाला कब होने वाला है, अभी मार्च में होने वाला है ये। ओके, नेक्स्ट न्यूज़ है हमारी आईएनएस ध्रुव के बारे में। जो आईएनएस ध्रुव है ये ऐसी एक शिप है जो कि विशाखापट्टनम में कमीशन हुई है, ठीक है। विशाखापट्टनम आपको पता ही है आंध्र प्रदेश वाले रीजन में है, है ना। वहां पर इसको कमीशन किया गया है और ये इंडिया की first nuclear missile tracking ship है। इससे पहले हमारे पास कोई भी ऐसी ट्रैकिंग शिप नहीं थी जो कि आने वाली न्यूक्लियर मिसाइल को ट्रैक कर सके। कि मान लो किसी कंट्री ने न्यूक्लियर मिसाइल छोड़ी है, है ना, तो अगर उसको ट्रैक करना है तो हमारे पास पहले ऐसे कोई शिप नहीं थी। तो ये हमारी सबसे पहली है जो कि विशाखापट्टनम में कमीशन की गई है, आईएनएस ध्रुव, ये आपने याद रखना है। दूसरी बात, ये बनाई किसने है? हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड ने बनाई है। जो हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड है ये भी हमारी एक गवर्नमेंट कंपनी है जो कि शिप्स वगैरह के मैन्युफैक्चरिंग में हमें बहुत ज़्यादा हेल्प करती है। मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंदर आती है और इसका जो हेडक्वार्टर्स है वो भी विशाखापट्टनम में है। देन इज, और किसके साथ मिलकर इसको बनाया गया है? ऑफ कोर्स डीआरडीओ के साथ मिलकर, और एनटीआरओ ने भी इसमें कोलैबोरेट किया है, ठीक है। जैसे मान लो यहाँ पे पाकिस्तान और चाइना कोई न्यूक्लियर मिसाइल अगर आने वाले उस टाइम में अगर ऐसे छोड़ दे तो हमारे पास कुछ कोई ना चीज़ तो होनी चाहिए ना उनको डराने के लिए, डेटरेंस क्रिएट करने के लिए कि हाँ हमारे पास उसको डिटेक्ट करने की एक है शिप, तो उससे उनको भी एक डेटरेंस क्रिएट हो जाएगा। ओके, तो आ, बाकी और कौन कौन सी यहाँ पर कंट्रीज है जिनके पास न्यूक्लियर मिसाइल वाली ये ट्रैकिंग शिप है, तो है फ्रांस, यूएस, यूके, रशिया और चाइना, इन सब के पास है, तो अब हमारे पास भी है, ठीक है। आईएनएस ध्रुव आपने याद रखनी है। देन इज एक एक्सरसाइज होती है पीसफुल मिशन, तो ये 2021 वाली जो एक्सरसाइज पीसफुल मिशन है वो कंडक्ट करी गई थी। वो टेररिज्म के अगेंस्ट, एक तरह से टेररिज्म को काउंटर करने के अगेंस्ट ये एक्सरसाइज कंडक्ट की थी। तो वो कौन से ग्रुप ने कंडक्ट की है? जो शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन है, यहाँ पर जितनी भी कंट्रीज इस ऑर्गेनाइजेशन के अंडर आती हैं उन्होंने ये एक्सरसाइज को कंडक्ट किया है एक तरह से टेररिज्म के अगेंस्ट फाइट करने के लिए। तो इसका अभी रिसेंटली सिक्स्थ एडिशन था और वो हुआ कहाँ पे था? रशिया में कंडक्ट हुआ था। फिफ्थ एडिशन में इंडिया ने सबसे पहली बार पार्टिसिपेट किया था। इससे पहले इंडिया इस एक्सरसाइज में पार्टिसिपेट नहीं करता था, मतलब पहली चार एक्सरसाइज जो हुई थी उसमें इंडिया ने पार्टिसिपेट नहीं किया।
ओके, ये एक मल्टीलेटरल और जॉइंट एक्सरसाइज है जो कि टेररिज्म के अगेंस्ट एक तरह से काउंटर एक्ट कर रही है। देन इज ये बाई बाई एनुअली होती है, दैट मीन्स दो साल में एक बार होती है। और कौन कौन सी कंट्रीज के बीच में होती है? जो कंट्रीज शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन के अंडर आती है। ठीक है, अब शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन है क्या और इसके अंडर कौन कौन सी कंट्रीज आती हैं, एक तरह से देख लेते हैं। देखो 1996 के अंडर एक ऑर्गेनाइजेशन बनी थी जिसका नाम था शंघाई फाइव। ठीक है, उस शंघाई फाइव के अंदर ये पांच कंट्रीज थी, कजाकिस्तान, चाइना, किर्गिस्तान, रशिया और तजिकिस्तान। बेसिकली इस रीजन में, हमारा जो एशिया वाला रीजन है ऊपर वाला, उस रीजन में स्टेबिलिटी बनाने के लिए एक तरह से ये कंट्री साथ आके इन्होंने ये एक शंघाई फाइव ऑर्गेनाइजेशन को बनाया था 1996 में। लेकिन 2001 में उज़्बेकिस्तान ने भी इसको इसको एक तरह से ज्वाइन कर लिया और उस टाइम पे शंघाई फाइव का नाम रख दिया गया शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन। अब इंडिया और पाकिस्तान ने भी इसको 2017 में ज्वाइन कर लिया। दैट मींस अब ये जो एक्सरसाइज हुई है पीसफुल मिशन वाली, तो इसके अंदर ऑफ कोर्स इंडिया ने भी पार्टिसिपेट किया है। तो आपने याद रखना है कि एक्सरसाइज पीसफुल मिशन जो है वो शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन की मेंबर कंट्रीज के बीच में ये एक एक्सरसाइज हुई है जिसमें इंडिया ने भी पार्टिसिपेट किया है। नेक्स्ट न्यूज़ है हमारी कि इंडिया और नेपाल के बीच में भी एक एक्सरसाइज होती है, उसका नाम आपने याद रखना है, उसको कहते हैं सूर्य किरण। उसकी अभी फिफ्टींथ एडिशन हुई है जो कहाँ पर कंडक्ट करी गई थी, उत्तराखंड के पिथौरागढ़ वाले रीजन में कंडक्ट करी गई थी। तो ये एक बाई एनुअल एक्सरसाइज है। बाई एनुअल एक्सरसाइज का मतलब होता है कि एक साल में दो बार होने वाली। देखो मैंने आपको दो चीजें बताई हैं, एक है बाई एनुअल, जो बाई एनुअल होता है उसका मतलब होता है कि दो साल में, दो साल बाद ये एक्सरसाइज होती है। लेकिन बाई एनुअल का मतलब होता है कि एक साल में ही ये एक्सरसाइज दो बार कंडक्ट करी जाती है। एनुअल का मतलब एक साल है ना, बाई मतलब दो बार। एक साल में दो बार होने वाली एक्सरसाइज को हम बाई एनुअल कहते हैं और दो सालों में एक बार होने वाली एक्सरसाइज को हम बाई एनुअल कहते हैं। आई होप आपको यहाँ तक समझ में आया होगा। तो ये इंडिया और नेपाल के बीच में जो एक्सरसाइज सूर्य किरण है उसको उत्तराखंड वाले रीजन में कंडक्ट किया गया है। ये भी ऑल्टरनेटिवली होती है, मतलब एक देखो जो फोर्टीन्थ वाली एक्सरसाइज थी वो 2019 में हुई थी और रिसेंटली फिफ्टींथ वाली 2021 में हुई है। दैट मीन्स बीच वाले कुछ सालों में वो कोविड की वजह से वो एक्सरसाइज नहीं कंडक्ट हो पाई है। नेक्स्ट हम बात करते हैं इंडिया और सिंगापुर वाले रीजन में कौन सी एक्सरसाइज होती है, तो ये है सिम्बेक्स। सिम्बेक्स एक मैरीटाइम बाईलेटरल एक्सरसाइज है। बाईलेटरल का मतलब दो कंट्रीज के बीच में हो रही है, मैरीटाइम का मतलब ये नेवीज कंडक्ट कर रही है, मतलब बेसिकली ये पानी में होने वाली एक्सरसाइज है। तो अगर आप सिंगापुर वाले रीजन को देखोगे तो जो आपका सिंगापुर है वो लाई करता है साउथ ईस्ट एशिया वाले रीजन में, यहाँ पर लाई करता है। तो इंडिया ने सिंगापुर के साथ मिलकर जो साउथ चाइना सी का सर्दन वाला रीजन है वहां पर इस एक्सरसाइज को कंडक्ट करवाया है। तो एक तरह से ये भी कि हाँ हम एक्सरसाइज कर सकते हैं, तो ये एक तरह से चाइना को काउंटर कर रहा है कि अपनी यहाँ पे ज़्यादा डोमिनेंस वो ना दिखा पाए, ठीक है।
तो ये किस किस के बीच में हुई है? सिंगापुर की नेवी के बीच में और इंडिया की नेवी के बीच में हुई है। कहाँ पर हुई है? Southern fringes of South China Sea. ये जो आपको रीजन दिख रहा है ये साउथ चाइना सी वाला रीजन है। बाकी सिंगापुर और इंडिया में और कौन-कौन सी एक्सरसाइज होती है? तो ये एक बोल्ड कुरुक्षेत्र है जो कि सिंगापुर और इंडिया की आर्मी के बीच में होती है। देन इज एक सिमटेक्स भी होती है। सिमटेक्स के अंदर ये एक ट्राइलेटरल एक्सरसाइज है, इसके अंदर सिंगापुर इंडिया के साथ साथ थाईलैंड भी पार्टिसिपेट करता है। तो ये जो आपका ट्री लाइक रीजन दिख रहा है यहाँ पर, ये थाईलैंड वाला रीजन है, ठीक है। तो ये तीनों मिलकर सिमटेक्स एक्सरसाइज को कंडक्ट करते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं इंडिया और इंडोनेशिया के बीच में। यहाँ पर यहाँ मैंने बताया आपको कि ये सिंगापुर वाला रीजन है, है ना, और इसके ये वाला जो रीजन है, ये, ये वाला जो रीजन है ये आपका हो गया इंडोनेशिया वाला रीजन। तो ये भी साउथ ईस्ट एशिया में ही लाई कर रहा है एक तरह से। तो इंडिया और इंडोनेशिया ने मिलकर एक एक्सरसाइज समुद्र शक्ति कंडक्ट की है। कहाँ पर कंडक्ट की है? सुंडा स्ट्रेट में। जो स्ट्रेट होती है उसका मतलब ये होता है कि दो बड़ी बड़ी वाटर बॉडीज को बीच में कनेक्ट करने वाला जो नैरो रीजन होता है उसको हम स्ट्रेट कहते हैं। जैसे यहाँ पे देख सकते हो आप कि जो जावा सी है वो इंडियन ओशन वाले रीजन से, इस नैरो रीजन से, वाटर बॉडी से कनेक्ट हो रहा है, तो उस नैरो वाटर बॉडी को हम स्ट्रेट कहते हैं। आपने याद रखना है, स्पेशली स्ट्रेट्स वगैरह याद रखनी है कि सुंडा स्ट्रेट कहाँ है, ऐसे ही आपकी जो मलक्का स्ट्रेट है वो कहाँ है, लोम्बोक स्ट्रेट कहाँ है, जो मेन मेन स्ट्रेट्स हैं आपने पूरे वर्ल्ड की वो याद रख। जो आपकी समुद्र शक्ति एक्सरसाइज है वो 2018 से ही होनी शुरू हुई है। किस पॉलिसी के दौरान? जो इंडिया की, अ, एक्ट ईस्ट पॉलिसी है उसके दौरान इंडिया और इंडोनेशिया ने डिसाइड किया था कि हाँ हम भी बाईलेटरल एक्सरसाइज कंडक्ट करेंगे, जिसका नाम है एक्सरसाइज समुद्र शक्ति। और इंडोनेशिया और इंडिया के बीच में कौन सी एक्सरसाइज होती है? तो वो है गरुड़ शक्ति। आपने यहाँ पे याद रखना है कि अगर गरुड़ और शक्ति, अ, इकट्ठे हो जाएं तो वो इंडिया और इंडोनेशिया की एक्सरसाइज है। लेकिन मैंने कल आपको बताया था कि जो सिर्फ गरुड़ एक्सरसाइज है वो इंडिया और फ्रांस के बीच में हो, होती है, और सिर्फ अगर शक्ति हो तो वो भी इंडिया और फ्रा-, अ, फ्रांस के बीच में होती है एक्सरसाइज, ठीक है। अगर गरुड़ शक्ति इकट्ठे है तो वो इंडिया और इंडोनेशिया के बीच में होती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमारे इंडियन नेवल शिप्स अलग-अलग ने पार्टिसिपेट किया है। ये चीज़ आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है, आपने मेन एक्सरसाइज याद रखनी है। नेक्स्ट न्यूज़ है आपकी कि हमारी जो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस है वो हमारे इंडियन आर्मी के लिए 118 मेन बैटल टैंक को प्रोक्योर करेगी, ठीक है। मेन बैटल टैंक कौन से वाले प्रोक्योर करेगी? अर्जुन मार्क वन ए को प्रोक्योर करेगी, ठीक है। अब हमारी जो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस है उसने हमारी इंडियन आर्मी को बहुत ज़्यादा एक तरह से स्ट्रेंथन अप करने के लिए अलग-अलग चीज़ें आप देख ही सकते हो, अलग-अलग मिसाइल्स वगैरह, जैसे डीआरडीओ, अ, टेस्ट फ्लाइट कर रहा है, टेस्ट कंडक्ट कर रहा है, है ना। अब उनको स्ट्रेंथन करने के लिए जैसे, अ, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने मेन बैटल टैंक्स को प्रोक्योर करना है और कहाँ से उन्होंने ऑर्डर दिया है कि कहाँ से वो प्रोक्योर करेंगे, हैवी व्हीकल्स फैक्ट्री। जो हैवी व्हीकल्स फैक्ट्री है वो तमिलनाडु में सिचुएटेड है, चेन्नई में बेसिकली वहाँ पर सिचुएटेड है। और ये एक मैन्युफैक्चरिंग फैक्ट्री है जो कि आर्मर्ड व्हीकल बैटल टैंक्स वगैरह को मैन्युफैक्चर करती है। ये जो कंपनी है वो आर्मर्ड व्हीकल्स अवनी कंपनी के अंडर आती है, जो कि इंडिया की एक सरकारी कंपनी है हमारी, ठीक है। देन इज अगर मैं अर्जुन मार्क वन ए की बात करूं तो जो अर्जुन मार्क वन ए है ये एक मेन बैटल टैंक है। मेन बैटल टैंक का मतलब है ये एक ऐसा सा टैंक होता है जो कि बैटल पर्पसेज में, मतलब लड़ाई वगैरह के लिए यूज होता है और यहाँ से अलग अलग जैसे फायरिंग वगैरह सिस्टम के लिए यूज होता है। तो इसके भी अलग अलग डेवलपमेंट्स थी, जैसे कि इसके मार्क वन का एक वेरिएंट था, मार्क वन ए था और मार्क टू था। आपने याद रखना है यहाँ पे सिर्फ मार्क ए को इन्होंने प्रोक्योर कर रहे हैं क्योंकि इसकी थोड़ी ज्यादा अपग्रेडेशन हो चुकी है एक तरह से, ठीक है। फोर्टीन मेजर अपग्रेड्स इसमें किए गए हैं, जो पहले वाले मार्क वन थे उसमें अपग्रेडेशन की गई है। और जो अर्जुन मार्क वन ए है वो लॉन्च किसने किया है, किसने डेवलप किया है, तो वो आपका combat vehicles research and development establishment ने मिलकर डीआरडीओ के साथ इसको बनाया है, ठीक है। और इसको मैन्युफैक्चर कौन करेगा, इसको मैन्युफैक्चर करेगी हैवी व्हीकल्स फैक्ट्री, ये वाली कंपनी। एक और बात आपने यहाँ पर ध्यान रखनी है कि जो अर्जुन मेन बैटल टैंक का प्रोजेक्ट है जिसमें हम अलग अलग mark one, mark one A, mark two ऐसे ऐसे लेके आ रहे हैं, ये डीआरडीओ ने नाइनटीन सेवेंटी टू में इनिशिएट किया था। इसमें अलग अलग हम मेन बैटल टैंक्स की अलग अलग अपग्रेडेशन करके अलग अलग इसको लेकर आते हैं ताकि हमारी जो इंडियन आर्मी है वो एक तरह से स्ट्रेंथन हो जाए। नेक्स्ट जो न्यूज़ है हमारी कि हमारी डीआरडीओ ने एक और मिसाइल की अभी टेस्ट फ्लाइट की है। वो कौन सी मिसाइल है? वो आकाश मिसाइल है। उसका नाम उन्होंने रख दिया है आकाश प्राइम। जो मैंने आपको अभी प्रोजेक्ट बताया था ना, जिसके अंदर हम डीआरडीओ ने अग्नि के टेस्ट फ्लाइट किया था, है ना, integrated guided missile development programme जो है उसके अंदर अलग अलग थी, जैसे पृथ्वी होगी, देन इज अग्नि होगी, देन इज त्रिशूल होगी, आकाश हो गया, नाग हो गया। तो अब पहले मैंने आपको अग्नि पढ़ाया था, अभी तो आकाश का भी उन्होंने एक तरह से फ्लाइट टेस्ट किया है डीआरडीओ ने। तो ये भी कहाँ से किया उन्होंने? चांदीपुर से ही किया इन्होंने, ठीक है, चांदीपुर जो कि ओडिशा में मैंने आपको बताया। देन इज इस आकाश प्राइम को, मतलब ये जो आकाश मिसाइल है इसको किसने लॉन्च किया है? डीआरडीओ ने मिलकर डीआरडीएल के साथ। जो डीआरडीएल है ये भी डीआरडीओ की एक लेबोरेटरी है, इन दोनों ने मिलकर इसको बनाया है। अगर मैं आकाश मिसाइल की बात करूं तो ये मैंने आपको बता ही दिया था कि ये सरफेस टू एयर मिसाइल है। जो बाकी वाली ये तीसरी और चौथी मिसाइल्स हैं ये सरफेस टू एयर मिसाइल है और ये एक medium range surface to air missile है। दैट मीन्स अगर ये सरफेस से लॉन्च होगी और एयर में जाके अपने टारगेट को डिस्ट्रॉय करेगी, तो इन्होंने बोला कि अगर हमने सरफेस से लॉन्च करना है तो हम बैटल टैंक से भी इसको लॉन्च कर सकते हैं या फिर हम ट्रक्स, व्हील्ड ट्रक से भी इनको लॉन्च कर सकते हैं। और जहां पर भी ये जाएगी कि इतनी प्रोबेबिलिटी होगी कि नाइन्टी, नाइन्टी परसेंट टारगेट्स को ये किल कर पाएगी।
देन इज इसके अंदर indigenous active radio frequency seeker को भी यूज़ किया गया है। तो यहाँ पर इंडिजीनस एक्टिव रेडियो फ्रीक्वेंसीज का यूज़ किया गया है ताकि ये जो मिसाइल है अपने टारगेट को एक्यूरेटली पहचान पाए और उस टारगेट को जाकर किल कर सके। ठीक है, ये लो टेम्परेचर पे भी काम कर सकती है और हाई हाई ऑल्टीट्यूड्स पर भी ये बहुत अच्छे से परफॉर्म कर सकती है। नेक्स्ट जो न्यूज़ है हमारी that is operation blue freedom. देखो जो ऑपरेशन ब्लू फ्रीडम है उसके अंदर जो फिजिकली डिसेबल्ड पर्सन्स हैं उन्होंने टीम क्लॉ के साथ मिलकर ये डिसाइड किया कि हम सियाचिन ग्लेशियर तक जाएंगे। जो पर्सन्स विद डिसेबिलिटी हैं उनको एक तरह से इनकरेज करने के लिए ताकि उनको इतना पिटी फील ना हो, तो टीम क्लॉ इसको लीड कर रही है। अब टीम क्लॉ क्या है? टीम क्लॉ जो है पहली तो उसकी फुल फॉर्म है कॉन्कर लैंड एयर वाटर। ठीक है, ये जो टीम है ये जो ex Indian special forces commando है, मतलब जो भी स्पेशल फोर्सेस कमांडोज हैं, जो रिटायर्ड पर्सन्स हैं, उनकी ये एक टीम है और यहाँ पर ये अलग अलग एक तरह से इवेंट्स कंडक्ट करते हैं। ये इनका नाम है टीम क्लॉ। तो इवेंट्स कंडक्ट करते हैं। इसके अंदर इन्होंने अभी क्या किया कि हम ऑपरेशन ब्लू फ्रीडम करेंगे। इसके अंदर जो फिजिकली डिसेबल्ड पर्सन है वो सारे मिलके ये टीम क्लॉ के साथ मिलकर सियाचिन ग्लेशियर्स पर सियाचिन ग्लेशियर पर जाएंगे। अब सियाचिन ग्लेशियर आपको पता ही है कौन से रीजन में है आपका। जो सियाचिन ग्लेशियर है, सियाचिन ग्लेशियर है वो हमारी जो काराकोरम रेंज है, ईस्टर्न काराकोरम रेंज, ठीक है, ये जो काराकोरम रेंज है इसका जो ईस्टर्न वाला पोर्शन है वहां पर लाई करता है, जहां पे आपका लाइन ऑफ कंट्रोल है पाकिस्तान और इंडिया के बीच में, जहां पर एंड होता है उस रीजन पर सियाचिन ग्लेशियर लाई करता है और वहां पर टीम क्लॉ जो है वो पर्सन्स विद डिसेबिलिटी के साथ मिलकर वहां पे जाएंगी। नेक्स्ट जो न्यूज़ है हमारी दैट इज कि जो रफाल जेट्स हैं उसका सेकेंड स्क्वाड्रन कौन से बेस पर इंडक्ट किया गया है। तो देखो हुआ क्या है, तो 2001 में रफाल जेट्स आए थे, ठीक है, ये फ्रांस के ट्विन इंजन फाइटर एयरक्राफ्ट हैं, ऐसे लड़ाकू जहाज टाइप्स हैं ये। तो ये फ्रांस की दसॉल्ट एविएशन ने बनाए थे और इंडिया ने 2016 में एक डील करी थी फ्रांस के साथ कि हम 36 रफाल जेट्स को लेंगे, ठीक है। तो अभी रिसेंटली 36 के में से 26 जो जेट्स हैं वो हमारे पास पहुंच चुके हैं एक तरह से, जिसमें से जो पहले पांच हैं वो इंडिया ने हरियाणा वाला जो अंबाला का एयर बेस है वहां पर उसको इंडक्ट कर दिया है, ठीक है, क्योंकि वहां पर इंडक्ट किया है तो उसकी जो स्क्वाड्रन है उसका नाम क्या रखा, golden arrows. In the same way अभी जो सेकंड स्क्वाड्रन को इंडक्ट किया जा रहा है वो वेस्ट बंगाल के हसीमारा एयर बेस में यहाँ पर इंडक्ट किया जा रहा है। इसका नाम रखा है falcons of Chhamb and Akhnoor. That means जो रफाल जेट इंडक्ट किए जा रहे हैं अलग अलग एयर बेसिस पर, पहले हरियाणा वाले रीजन में हुआ अंबाला में, उसका नाम रखा गया गोल्डन एरोज, उस स्क्वाड्रन का नाम। देन इज सेकंड सेकंड जो इंडक्ट किया जा रहा है वो वेस्ट बंगाल के हसीमारा वाले रीजन में इंडक्ट किए जा रहे हैं और उनका नाम है falcons of Chhamb and Akhnoor. आपको पता ही होगा जो रफाल जेट्स उड़ाएंगे तो एक तरह से जो लोग ही उड़ाएंगे तो उनकी एक स्क्वाड्रन बन जाती है, तो उनका नाम ये रखा हुआ है।
तो ये हमारे पास फर्स्ट मेजर एक्विजिशन है फाइटर प्लेन्स की, जो कि हमने तेईस साल बाद ली है। उससे पहले हमारे पास सुखोई जेट्स थे जो कि रशिया से हमने इंपोर्ट करवाए थे। नेक्स्ट जो न्यूज़ है दैट इज़ कि इंडिया का फर्स्ट इंडिजिनस एयरक्राफ्ट कैरियर जो है उसके अभी सी ट्रायल शुरू होने वाले हैं। फर्स्ट इंडिजिनस कैरियर कौन सा है हमारा? आईएनएस विक्रांत। देखो फर्स्ट इंडिजिनस एयरक्राफ्ट कैरियर का मतलब क्या होता है कि पहली बात तो ये हमारे इंडिया में बना है और दूसरी बात हमारे इंडिया का ये पहला एयरक्राफ्ट कैरियर है, मतलब पानी में ये एक तरह से शिप सी है जिसके ऊपर जो एयरक्राफ्ट है यहाँ से टेक ऑफ कर सकता है और लैंड भी कर सकता है। ठीक है, तो ये हमारे इंडिया में पहला है। इससे पहले हमारे पास आईएनएस विक्रमादित्य था जो कि एयरक्राफ्ट कैरियर ही था, लेकिन वो रशियन ओरिजिन का था, हमने ये रशिया से लिया था। अभी जो रिसेंटली आईएनएस विक्रांत है वो हमारे इंडिया ने ही खुद ब खुद बनाया है। तो वो कहाँ पर बना है? कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड इस कंपनी में बना है। और ये कहाँ कमीशन होगा? तो ये ईस्टर्न नेवल कमांड, देखो हमारी तीन नेवल कमांड है इंडिया की, that is western naval command जिसका हेडक्वार्टर मुंबई में है, सदर्न नेवल कमांड जिसका कोचिन में है, एंड ईस्टर्न नेवल कमांड जिसका विशाखापट्टनम में है। तो ये जो एयरक्राफ्ट कैरियर है आईएनएस विक्रांत वो ईस्टर्न नेवल कमांड में कमीशन किया जाएगा। अभी तो इसके ट्रायल ही चल रहे हैं, जब कमीशन किया जाएगा तब। नेक्स्ट न्यूज है हमारी कि इंडिया और UAE that is United Arab Emirate के बीच में भी एक एक्सरसाइज कंडक्ट की जाती है, क्योंकि दो कंट्रीज हैं तो बायलेटरल एक्सरसाइज होगी, और हम दोनों की नेवी के बीच में एक एक्सरसाइज होती है जिसका नाम है जायद तलवार। तो आपने याद रखना है कि जो जायद तलवार है वो कौन सी दो कंट्रीज के बीच में होती है, इंडिया और यूएई के बीच में। ये आप देख सकते हो, ये पर्शियन गल्फ वाला रीजन है और ये यूएई है जिसकी की कैपिटल है अबू धाबी। ठीक है, और यहाँ पे ये इंडिया है, इन्होंने ये एक्सरसाइज कंडक्ट की है। कौन से रीजन में कंडक्ट की है वो याद रखना है आपने, पर्शियन गल्फ वाले रीजन में इन्होंने इस एक्सरसाइज को कंडक्ट किया है। देन इज एक इंटरनेशनल आर्मी गेम्स कंडक्ट होते हैं, तो वो कौन कंडक्ट, अ, 2021 वाले किसने होस्ट किए? देखो जो रशिया है उसने ना एक इवेंट शुरू किया था जिसका नाम है इंटरनेशनल आर्मी गेम्स, इसको वॉर ओलंपिक्स भी कहा जाता है। ठीक है, सबसे पहली बार ये 2015 में हुआ था और इस इवेंट के अंदर अलग-अलग कंट्री की जो आर्मीज होती हैं वो आकर इस इवेंट में स्पोर्ट्स में पार्टिसिपेट करती हैं एक तरह से। तो ये जो इवेंट है वो रशियन मिलिट्री ऑर्गेनाइज करती है, रशियन मिलिट्री का जो मिनि-, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस है इसके अंदर इसको कंडक्ट किया जाता है। ठीक है, बहुत सारी कंट्रीज यहाँ पर आकर इन गेम्स में पार्टिसिपेट करती हैं। तो ये रिसेंटली अभी रशिया में ही हुई थी 2021 में। देन इज अगर मैं निर्भय के बारे में बात करूं तो डीआरडीओ ने निर्भय का भी टेस्ट फायर किया है। डीआरडीओ के मैंने अभी तक आपको इस लेक्चर में तीन बता दिए हैं, पहला मैंने अग्नि बताया, दूसरा मैंने आकाश बताया और तीसरा है निर्भय। तो इसके भी टेस्ट फायर किया है। अब ये एक मीडियम रेंज है, मीडियम रेंज मतलब ये 100 किलोमीटर, अ, 1000 किलोमीटर दूर तक ये जा सकता है। दूसरी बात, ये सब सोनिक क्रूज मिसाइल है। सब सोनिक का मतलब होता है कि ऐसी स्पीड पर ये मूव करेगा जो कि साउंड की स्पीड से कम है। अब आपको पता होगा कि साउंड की स्पीड कितनी होती है, 340 मीटर पर सेकंड, ये मैं आपको बहुत बार बता चुकी हूँ।
देन इज़ ये जो मिसाइल है वो इस स्पीड पर मूव करेगी और ये एक क्रूज मिसाइल है। क्रूज और जो बैलिस्टिक मिसाइल है उन दोनों में डिफरेंस होता है। ये मैंने आपको बताया कि बैलिस्टिक मिसाइल को मैं किसी एंगल पर छोड़ूँगी और एकदम ऊपर जाने के बाद वो ग्रेविटी के इफेक्ट में नीचे आकर गिरेगा। लेकिन जो क्रूज मिसाइल है वो मैं उसको किसी एंगल पर नहीं हम छोड़ते हैं, मतलब कि वो ग्रेविटी के इन्फ्लुएंस में नहीं गिरता है, हम उसको ऐसे सीधा लॉन्च कर देते हैं, ठीक है, क्योंकि ये साउंड ऑफ स्पीड से ट्रैवल कर रहा है, इसमें ऐसे कोई भी you can say solid fuel वगैरह यूज नहीं करे गए हैं, ठीक है, speed of sound less than speed of sound से ये मूव करता है। अब ये जो निर्भय है ये इंडिया का first indigenous technology cruise missile है। इससे पहले हमारे पास जो इंडिया का खुद ब खुद का क्रूज मिसाइल टेक्नोलॉजी के बेस पर बनी हुई मिसाइल नहीं थी। तो इसमें आपने इतना याद रखना है, जो निर्भय है वो सब सोनिक स्पीड से मूव करता है, दैट मीन्स साउंड की स्पीड से कम पे मूव करता है। दूसरी बात, ये थाउजेंड किलोमीटर तक जा सकता है और जाके अपने जो भी टारगेट है उसको डिस्ट्रॉय कर सकता है। नेक्स्ट न्यूज है हमारी कि इंडिया और सऊदी अरब के बीच में एक नेवल एक्सरसाइज होती है जिसका नाम है अल मोहद अल हिंदी, ठीक है। ये जो एक्सरसाइज है आपने याद रखना है, ये सऊदी अरब है, ये मिडल ईस्ट वाला रीजन है और यहाँ पर हमारा इंडिया आ जाता है। तो इन दोनों के बीच में एक एक्सरसाइज होती है, कौन सी एक्सरसाइज है? अल मोहद अल हिंदी, ठीक है, ये एक्सरसाइज है और हमारी दोनों की नेवीज के बीच में ये एक्सरसाइज कंडक्ट करी जा रही है। दूसरी बात, हमारी ये जो एक्सरसाइज अभी हुई है उसके अंदर किसने पार्टिसिपेट किया है? तो इंडिया की जो गाइडेड मिसाइल डिस्ट्रॉयर है, दैट मीन्स एक ऐसी वॉरशिप है जो कि मिसाइल्स को डिस्ट्रॉय करती है, आईएनएस कोची ने इसके अंदर पार्टिसिपेट किया है। आईएनएस कोची जो है वो सऊदी अरब वाले रीजन में गई थी और वहां पर जाकर ये एक्सरसाइज कंडक्ट की गई है। मैंने आपको प्रोजेक्ट 15A भी बताया था, कल मैंने आपको ये चीज़ पूरी एक्सप्लेन की थी कि तीन तरह के प्रोजेक्ट हैं, एक है प्रोजेक्ट 15, एक है 15A और एक है 15B। मैंने आपको 15 वाला बी वाला बताया था कि इसको विशाखापट्टनम क्लास भी कहते हैं और 15A वाले को हम कोलकाता क्लास कहते हैं और जो 15 है उसको हम दिल्ली क्लास कहते हैं। दिल्ली क्लास में तीन शिप्स हैं, 15A वाले में भी तीन हैं और 15B वाले में चार शिप्स हैं जो कि मिसाइल को डिस्ट्रॉय करने वाली शिप्स हैं एक तरह से। तो आईएनएस कोची आपको पता होना चाहिए, ये 15A का एक ही एक शिप है जो कि कोलकाता क्लास में आती है। ओके, ये जो एक्सरसाइज है ये कब से कंडक्ट करी जा रही है? 2019 में प्राइम मिनिस्टर जी सऊदी अरब गए थे, वहाँ पे एक रियाद समिट हुई थी जिसमें उन्होंने काफ़ी सारी चीज़ें डिस्कस की थी, जैसे कि अभी हमारा वो भी हटा था, आर्टिकल 370 वगैरह भी हटा था, तो उसके रिगार्डिंग सऊदी अरब से वहाँ पे प्राइम मिनिस्टर जी ने बात की थी, तो उसके बाद से ये एक्सरसाइज कंडक्ट करी जा रही है। तो आपने क्या याद रखना है कि इंडिया और सऊदी अरब के बीच में कौन सी एक्सरसाइज होती है, अल मोहद अल हिंदी। नेक्स्ट हम बात करते हैं इंडिया और कतर के बीच में। ये है आपका कतर, ये पर्शियन गल्फ वाला रीजन है, है ना, ये वही वाला रीजन हो गया जो जहां पर मैंने बताया आपको, ये इंडिया हो गया। तो इंडिया और कतर वाले रीजन में कतर ने एक एक्सरसाइज कंडक्ट की है जिसका नाम है ज़ेर अल बहर।
तो ये एक्सरसाइज इंडिया और कतर के बीच में होती है। देन इज ये कहाँ पर कंडक्ट करी गई है, तो ये पर्शियन गल्फ वाले रीजन में ही कंडक्ट की गई है। देखो मैंने आपको मिडल ईस्ट वाले रीजन में तीन एक्सरसाइज बताई हैं। एक तो इंडिया और कतर की एक्सरसाइज होगी जिसका नाम है ज़ियर अल बहर हो गया, ठीक है। देन इज इंडिया और सऊदी अरब के बीच में होगी अल मोहद अल हिंदी। देन इज इंडिया और यूएई के बीच में होगी जिसका नाम मैंने बताया जयद तलवार, ठीक है। तो ये तीन एक्सरसाइज आपने एक तरह से याद रखनी है। ओके, देखो ऐसे ही अब कजाकिस्तान और इंडिया के बीच में अभी रिसेंटली जो एक्सरसाइज कंडक्ट हुई है जिसका नाम है काजिंद, इसका अभी फिफ्थ एडिशन कंडक्ट किया था और वो कहाँ हुआ, कजाकिस्तान ऐशा बीबी में। ऐसे आपने जगह का नाम नहीं याद रखना, बस इतना याद रखना है कि कजाकिस्तान में हुआ है ये। और जो काजिंद है वो इंडिया और कजाकिस्तान के बीच की एक ज्वाइंट ट्रेनिंग एक्सरसाइज है। बाकी और कौन सी मिलिट्री एक्सरसाइज है जो कजाकिस्तान और इंडिया के बीच में होती है, तो वो है प्रबल दोस्तिक। जो कजाकिस्तान वाला रीजन है वो सेंट्रल एशिया में लाई करता है और आपने याद रखना है थोड़ा बहुत कि जो कजाकिस्तान है वो किस किस को बॉर्डर कर रहा है। जैसे यहाँ पर ये रशिया को बॉर्डर कर रहा है, इधर ये चाइना को बॉर्डर कर रहा है, then is Kyrgyzstan, Uzbekistan, Turkmenistan और कैस्पियन सी को भी कजाकिस्तान बॉर्डर करता है। जो जो भी प्लेसेस आपकी न्यूज़ में है आपको एक तरह से उनकी भी आसपास की बॉर्डरिंग कंट्रीज भी पता होनी चाहिए और उनके आसपास कौन सी ऐसे सी वगैरह हैं जिनको ये बॉर्डर करते हैं। तो ये सब चीज़ें आपको याद रहनी चाहिए। आई होप आपको यहाँ तक जितनी भी मिलिट्री एक्सरसाइज है इंडिया और किसी ना किसी कंट्री के बीच में वो समझ में आई होंगी। मैं आ, कोशिश कर रही हूँ कि maximum of the defence news को यहाँ पर कवर कर सकूँ ताकि आपके जो भी इससे रिलेटेड क्वेश्चन आए वो आप इजीली उसको अटेम्प्ट कर पाओ। So that is all for today. I hope आपको समझ में आया होगा। Thank you so much and have a nice day.